हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम Class 12th के बायोलॉजी के मॉडल पेपर सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों, यह जो क्वेश्चन है यह न्यू पैटर्न पर आधारित रहेगा। इसमें 1 से 70 तक ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जिनमें से हम लोगों को किन्हीं 35 प्रश्नों का ही आंसर देना है। लेकिन इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 1 से 70 तक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को। तो चलिए हम लोग फर्स्ट नंबर प्रश्न से देखते हैं। और आज का फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि how many codons are present in genetic code, यानी कि आनुवंशिक कूट में कूटों की संख्या कितनी होती है? 4, 16, 32 और डी है 64। तो यहाँ पे पूछा गया है कि आनुवंशिक कूट में कूटों की संख्या कितनी होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों 64 दिए हैं, यानी कि 64, यानी कि डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि मानव मादा में अंडोत्सर्ग को प्रेरित करने वाला हार्मोन कौन सा हो जाएगा? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन, एल एच और एफ एच एच। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि यहाँ पे मानव मादा क्या है? मादा यानी कि नर, सॉरी नारी हो जाएगा। मानव मादा में अंडोत्सर्ग को प्रेरित करने वाला हार्मोन क्या हो जाएगा? तो यह एल एच के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा, ठीक, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि भ्रूण कोश की उत्पत्ति निम्नांकित में किससे होती है? लघु बीजाणु से, लघु बीजाणुधानी से, गुरु बीजाणु से और डी है पराग नलिका से। तो इस प्रश्न का राइट आंसर अब तक आ जाना चाहिए, क्योंकि आपको ये सभी प्रश्नोत्तर पहले भी करवाया जा चुका है। तो ये ऑप्शन नंबर जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरु बीजाणु से। ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एड्स के लिए इनमें से कौन सा जांच उपयुक्त है? पीसीआर, एलिसा और वेस्टर्न ब्लॉट और जो डी है साउदर्न ब्लॉट। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो एड्स के लिए पूछा गया है, तो एड्स के लिए ये एलिसा टेस्ट होता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे पांचवा नंबर प्रश्न, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नांकित में कौन एंजाइम पीसीआर तकनीक में इस्तेमाल होता है। तो पीसीआर तकनीक में यहाँ पे बताना है कौन सा इस्तेमाल होता है। यह टेक पॉलीमरेज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग जल्दी जल्दी में सभी प्रश्नों को अच्छे से कवर कर लेते हैं।
और यहाँ पे डीएनए उंगल छापी का आधार क्या होता है? डीएनए उंगल छापी का आधार क्या होता है? सिक्स का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यह अनुक्रम में बहुरूपता इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी को बताए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये प्रश्नोत्तर पहले भी करवाया जा चुका है कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि ऊर्जा का स्थानांतरण एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी दूसरे पोषी स्तर में कितना प्रतिशत होता है। यानी कि मान लीजिए पहले ये हो गया पदार्थ, इससे ऊर्जा अगर प्रवाहित होगा तो इसमें कितना प्रतिशत जाएगा दोस्तों, यानी कितने प्रतिशत की हानि होगा। इसको हम लोग सौ परसेंट देंगे तो इसको दस परसेंट की हानि होती है, यानी कि नब्बे परसेंट ही इसके पास ऊर्जा पहुंचती है, तो यह दस परसेंट इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह जो नियम था यह किसके द्वारा दिया गया था दोस्तों? तो अभी तक आपका आंसर भी आ जाना चाहिए कि दस परसेंट का नियम यह किसके द्वारा दिया गया था, तो यह लिंडेमान नामक वैज्ञानिक के द्वारा ये दस परसेंट का नियम दिया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों आप सभी बोले थे कि पीडीएफ चाहिए, तो पीडीएफ बन चुका है। मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको तीन सब्जेक्ट दिया जा रहा है, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस यानी कि लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चंस तीनों। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पीडीएफ बन चुका है, तो आप लेने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि ये सबसे कम रुपीज़ में आपको वो प्रोवाइड कर दिया जाता है जो बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम क्वेश्चन यही इसी पीडीएफ से रहने वाले हैं। मान लीजिए आपको पीडीएफ लेना हो तो इसी नंबर पर आप मैसेज करेंगे या यही फ़ोन पे नंबर है तो इसी नंबर पर आप फ़ोटो खींच कर भेज देंगे, यानी कि पेमेंट करके स्क्रीनशॉट करके इस नंबर पर भेज देंगे। यही हमारा फ़ोन पे नंबर भी है, कॉन्टैक्ट नंबर भी है और व्हाट्सएप नंबर भी है। आप अगर बात करके लेना चाहते हैं पीडीएफ तो आप ले सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से, वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप कम समय में ज़्यादा मार्क्स इन्हीं सेशनों के माध्यम से या इसी पीडीएफ के माध्यम से आप कर सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल ही आसानी से दोस्तों। तो नंबर है सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात, इसे आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक, लेने का ज़रूर ही प्रयास कीजिएगा क्योंकि ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ ये ज़्यादा नहीं है दोस्तों आप सभी के लिए। और मान लीजिए आपको दो सब्जेक्ट लेना है फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, तो आपको मात्र अस्सी रुपया ही रखा गया है दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा इसलिए नहीं रखा गया है ताकि सभी लोग आसानी पूर्वक ये पीडीएफ ले सके और अपना तैयारी बिल्कुल ही मजबूत कर सके। ठीक, इसलिए इतना कम रुपीस रखा गया है। तो यहाँ पे आठवां प्रश्न आप देख रहे होंगे कि जीवाणु एवं कवक क्या होते हैं। उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, अपघटक और डी है इनमें से सभी। तो जीवाणु एवं कवक जो होते हैं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो ये ऑप्शन नंबर जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा, अपघटक के रूप में होता है। C is the right answer for this question.
और यहाँ पे नाइन प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि मिथेनोजेंस इनमें से क्या उत्पादित नहीं कर सकता है। मीथेन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और डी है हाइड्रोजन सल्फाइड। तो यहाँ पे मिथेनोजेंस पूछा गया है। तो इस प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो टू यानी कि ऑक्सीजन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मिथेनोजेंस जो होते हैं वह कभी भी ऑक्सीजन उत्पादित नहीं कर सकता है। B is the right answer for this question, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। पीडीएफ जरूर लेने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों, पीडीएफ ले लेते हैं तो आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूर्णतः क्लियर हो जाएगा, ठीक। और जितने भी मान मान लीजिए जो केमिस्ट्री से डाउट रहता है, जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वो भी आपका क्लियर हो जाएगा। खासकर जो नामकरण होता होता है, जैसे बुर्ज अभिक्रिया हो गया, कोल्बे अभिक्रिया हो गया, हाफमान ब्रोमाइड अभिक्रिया हो गया, सभी अभिक्रिया को इस प्रकार से लिखा गया है ताकि आप एक से दो बार भी उस अभिक्रिया को अपने से भी पढ़ लेते हैं तो आपको पूर्णतः समझ में आ जाएगा दोस्तों। इस प्रकार से सभी क्वेश्चंस को लिखा गया है और उन्हीं पीडीएफ से ही सही प्रश्नोत्तर आने वाले हैं दोस्तों। पीडीएफ लेना चाहते हैं तो ज़रूर एक बार हमसे अगर बात करके लेना चाहते हैं तो ज़रूर लेने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि नाइन्टी नाइन रुपीज़ कोई ज़्यादा नहीं है दोस्तों, ठीक। और यहाँ पे है कि निम्नांकित में से नाइट्रोजन फिक्सर कौन है, यहाँ पे नाइट्रोजन फिक्सर के रूप में यहाँ पे बताना है कि कौन सा हो जाएगा। तो दस का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, एनाबेना तथा नॉनस्टॉक, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. और यहाँ पे है कि two n plus minus one तथा two n plus minus two की स्थिति क्या कहलाती है, असुगुणिता, पर बहुगुणिता, ए और बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि two n plus minus one plus two n two n plus minus two की स्थिति क्या कहलाती है। तो इस प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं असुगुणिता, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, जल्दी जल्दी में चलिए कर लेते हैं सही प्रश्न को कि डीएनए पर पराबैंगनी किरणों के असर से क्या प्रभाव पड़ता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी नाइट्रोजनी क्षार जोड़ी का विलोपन होता है। A is the right answer for this question. चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि मनुष्यों के लिंग निर्धारण का कारक क्या होता है, एक्स गुणसूत्र, वाई गुणसूत्र, ए और बी दोनों और डी है, इनमें से को नहीं। तो यहाँ पे मनुष्य पूछा है, तो मनुष्य में तो एक्स वाई पड़ता है और स्त्रियों में एक्स एक्स पड़ता है, ठीक। तो एक्स एक्स तो ये तो दोनों में कॉमन है, लेकिन वाई ही इसका लिंग निर्धारण करने करता है दोस्तों, यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्त्रियां कभी भी दोषी नहीं होती है। मान लीजिए किसी स्त्री का अगर लड़के ही जन्म ले रही है तो उसमें स्त्रियों को एक, एक भी परसेंट उसमें दोष नहीं होते हैं। खासकर गांव में आपको देखने का मिलता है कि कोई स्त्री अगर लड़की अगर जन्म दे रही है तो उसी को ही भला बुरा कहा जाता है, लेकिन इसमें जो 100% जो जिम्मेवार होते हैं वह पुरुष ही होते हैं दोस्तों, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, क्योंकि पुरुष ही वाई गुण सूत्र दे सकते हैं न कि स्त्रियां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि आर्कियोप्टेरिक्स किस काल में पाए जाने वाला जीवाश्म पक्षी था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं जुरासिक पीरियड, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और, और एक प्रश्न उत्तर पूछा जाता है कि जन्म अवधि कितने दिनों के लिए होता है, यानी कि कितने माह में जन्म अवधि पूर्ण हो जाता है एक बच्चे के लिए। तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जंतुओं तथा पौधों के बीच संयोजी कड़ी कौन होती है। तो जंतुओं और पौधों के बीच संयोजी कड़ी के रूप में यह बताना है कि कौन सा हो जाएगा, क्या जीवाणु, विषाणु, यूग्लीना या अमीबा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए 15 का, यह ऑप्शन नंबर जो सी है यूग्लीना, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और ये प्रश्न उत्तर आपके सामने भी आ चुका है कि जेम्यूल्स किसकी विशेषता है, स्पंज, हाइड्रा, ईस्ट और डी है, बी और सी दोनों। तो जेम्यूल्स पूछा है, तो इस प्रश्न में आपको कहीं से भी डाउट नहीं हुआ होगा, यानी कि स्पंज इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है यह इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को भी देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जल्दी से एक बार टाइप कर दीजिए कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। जल्दी से टाइप कर दीजिए इस प्रश्न पढ़ने से पहले कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, ठीक। तो किन पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यक है, शैवाल, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स और डी है इनमें से सभी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं ब्रायोफाइट्स, इनका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. पूछा गया कि किन पौधों में निषेचन के लिए जल माध्यम आवश्यक है, तो ये ब्रायोफाइट्स के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। उम्मीद करते हैं पर्यावरण दिवस आप बता दिए होंगे 5 जून, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, सॉरी ऑप्शन तो है ही नहीं, तो 5 जून इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बताना है कि किस मादा जंतु में मद चक्र नहीं होता है, गाय, कुत्ता, मनुष्य, खरगोश। तो यहाँ पे मद चक्र नहीं पूछा है, तो इसमें तो मनुष्य में तो एमसी होता है, इसमें ओसी, इसमें भी ओसी और इसमें भी ओसी, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा मनुष्य। मनुष्य में मद चक्र नहीं होता है। C is the right answer for this question. चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि अंडाणु के कोशि कोशिका द्रव्य में कौन सी संरचना नहीं होती है। इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए कि अंडाणु के कोशिका द्रव्य में कौन सी संरचना नहीं होती है? राइबोसोम, गल्जी का, सेंट्रोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं सेंट्रोसोम, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. चलिए हम लोग बीसवां नंबर प्रश्न को भी अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि ट्रेपोनोमा, ट्रेपोनेमा पेलिडम किस बीमारी का रोगजनक है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो ये हर्पिस इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और जल्दी से एक बार टाइप कर दीजिए कि ये कर दीजिए कौन सा प्रश्न है। तो आपको बताना है कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक का अनुपात क्या होता है, द्विसंकर के लिए। तो जल्दी से टाइप कर दे, कर दीजिए कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है इस प्रश्न पढ़ने से पहले। तो टी सी लूप निम्नांकित में किस आरएनए में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं राइबोसोमल आरएनए, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. तो प्रश्न हम पूछे थे कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है। तो जो भी दोस्तों ये नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात वन दिए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सभी प्रश्नोत्तर जो हम अलग से पूछ रहे हैं वो सभी प्रश्नोत्तर महत्वपूर्ण है जो आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। प्रतिलेखन की क्रिया निम्न में से किस एंजाइम की आवश्यकता होती है? DNA polymerase first, DNA polymerase third, helicase और आरएनए पॉलीमरेज। तो प्रतिलेखन की क्रिया किस एंजाइम की आवश्यकता होती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा, यानी कि आरएनए पॉलीमरेज। ठीक, ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बता दें अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको बिल्कुल ही आसानी से मिल जाएगा इस नंबर पे सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात पर अगर आप बात करके लेना चाहते हैं पीडीएफ तो आपको मिल जाएगा। फिजिक्स और केमिस्ट्री को लेना चाहते हैं तो मात्र अस्सी है, अस्सी रुपया। अगर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का सब्जेक्टिव लेना चाहते हैं तीनों का तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ ओनली ही इसी नंबर पर फ़ोन पे कर दीजिएगा तो आपके बीच वो चला जाएगा। दोस्तों स्क्रीनशॉट करके इसी नंबर पर सब कुछ है, कॉन्टेक्ट नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर भी है। तो इसमें बता दें इसका लॉन्ग क्वेश्चंस और शॉर्ट क्वेश्चन दे दिया जाएगा, जिनमें से ही आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन। ठीक, इसे आप जरूर लेने का प्रयास कीजिएगा। इस ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ कोई ज़्यादा दाम नहीं है दोस्तों। ठीक, ये इतना कम रुपीज़ इसलिए रखा गया है ताकि सभी दोस्त आसानी से परचेज कर सके। तो इस नंबर को आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात। ठीक, अगर लेना हो तो इसी पर आप मैसेज कर सकते हैं या फ़ोन करके भी बात कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे प्रश्न है कि कीटों तथा पक्षियों के पंख किस तरह के अंग कहलाते हैं? समजात अंग, असमजात अंग, अवशेषी अंग और इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, समजात अंग, इनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि होमोग्लोस ऑर्गन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तेईस चौबीस नौ प्रश्न है, थोड़ा सा इसको छोट करेंगे, लेकिन यहाँ तक आपको दिखाई दे रहा होगा कि मरुस्थलीय अनुकूल अनुकूलन का उदाहरण निम्नांकित में कौन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो चौबीस का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं नागफनी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। आइए नेक्स्ट प्रश्न को भी अच्छे से कवर कर लेते हैं। और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि बीसीजी वैक्सीन किस बीमारी से बचाव के लिए दिया जाता है? एड्स से, क्षय बीमारी, चेचक और टाइफाइड। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि बीसीजी वैक्सीन किस बीमारी से बचाव के लिए किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर पच्चीस का बी बता रहे हैं, क्षय रोग यानी कि ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब विडोल टेस्ट किस में लगता है? तो ये टाइफाइड में, एड्स में, एड्स में कौन सा एलिसा टेस्ट लगता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। तो यहाँ पे छब्बीस नौ प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है दोस्तों कि निम्नलिखित में रेबीज बीमारी का रोगजनक कौन सा होता है? जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ और डी है, ए और सी दोनों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि रेबीज बीमारी का बीमारी का रोगजनक कौन सा होता है? तो छब्बीस का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, विषाणु यानी कि वायरस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। अगर आपको मालूम होगा कि एड्स दिवस कब मनाया जाता है तो जल्दी से टाइप कर दीजिए कि एड्स दिवस कब मनाया जाता है। और एड्स दिवस कब मनाया जाता है जल्दी से टाइप कर दीजिए कमेंट बॉक्स में एड्स दिवस। और पूछा गया है कि निम्नांकित में कौन स्व असंक्राम्य बीमारी होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो बी है, थाइलेस थैलासीमिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे पूछा गया है कि सुनहरे धान में कौन सा ट्रांसजीन होता है? नाइट्रोजिनेज, फाइटोइन सिंथेटेज और लाइगेज और डी है इनमें से सभी। तो सुनहरे धान में कौन सा ट्रांसजीन होता है? तो अट्ठाईस का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, फाइट फाइटोइन सिंथेटेज, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. और एक पूछा जाता है कि धान के खेतों से कौन सी गैस निकलती है? तो धान के खेतों से मीथेन गैस निकलती है, याद रखेगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। धान के खेतों से जो गैसें निकलती है वह मीथेन गैस ही होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न है कि बीटी टॉक्सिन क्या होता है? अंतःकोशिकीय लिपिड, बाह्य कोशिकीय लिपिड, अंतःकोशिकीय क्रिस्टलीन प्रोटीन और बाह्य कोशिकीय क्रिस्टलीन प्रोटीन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि बीटी टॉक्सिन क्या होता है? तो बीटी टॉक्सिन के रूप में जो यहाँ पे बताना चाहिए, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी सॉरी उनतीस का ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं बाह्य कोशिकीय लिपिड, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उनतीस का बी, बी इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ बताना है कि तीसरा प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए। Which of the following is exotic variety of fish, यानी कि निम्नलिखित में से कौन मछली विदेशी प्रजाति का है? तो यहाँ बताना है कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस। तो कतला तो ये तो हमारे देश में रोहू भी मिलता है, लेकिन ये मांगुर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यही विदेशी प्रजाति का होता है। मांगुर तो आखिरकार हमारे जो बौली होती है या, या पोखर होती है वहाँ पर भी मांगुर मिलता है, लेकिन ये विदेशी प्रजाति का हो जाएगा, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ बताना है कि बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण कौन सा हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि बाह्य स्थानीय संरक्षण का जो उदाहरण है वह वनस्पति उद्यान और प्रा-, ए, प्राणी उद्यान, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और बी बोथ दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे बताना है कि प्रकृति में सबसे अधिक संख्या निम्न-, निम्नांकित किस स्पीसीज की है। तो प्रकृति में सबसे अधिक, ए, संख्या निम्नांकित में किस स्पीसीज की है, तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं कीटो, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि संकटग्रस्त स्पीसीज के लिए बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण कौन सा हो जाएगा। राष्ट्रीय उद्यान, हिमकारी परीक्षण, सुरक्षित जैवमंडल और पशु विहार। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि संकटग्रस्त स्पीसीज के लिए बाह्य स्थानीय संरक्षण का एक उदाहरण कौन सा हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह हिमकारी परि-, परिरक्षण इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और एक बात हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, जो भी दोस्त अगर मेहनत पर भरोसा करते हैं तो यकीन मानिए उनका रिजल्ट भी बहुत ही बेटर होने वाला है। तो ये अभी से ही आप अपना मेहनत जारी कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि बोर्ड एग्जाम होने में बहुत ही कम समय बचा हुआ है। तो आप प्रैक्टिस आप हमेशा करते रहिएगा दोस्तों, प्रैक्टिस, क्योंकि प्रैक्टिस करते रहेंगे तो सभी क्वेश्चन आपके मुँह जबानी याद रहेगा और बोर्ड एग्जाम में अगर वो क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल ही आप आसानी से लिख पाइएगा दोस्तों। तो प्रैक्टिस करना बेहद ही ज़रूरी है आप सभी को। निम्नांकित में प्रौद्योगिकी उत्पाद कौन सा हो जाएगा? ह्यूमोलिन, फ्लेवर सेवर, जीएम फसल और डी है इनमें से सभी। तो निम्नांकित प्रौद्योगिकी उत्पादक कौन सा हो जाएगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वह इनमें से सभी, इसका राइट आंसर आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। D is the right answer for this question. PDF ले लेते हैं तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूर्णतः क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे प्रश्न है कि प्राकृतिक अनुवांशिक अभियंता निम्नांकित में कौन सा हो जाएगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि प्राकृतिक अनुवांशिक अभियंता निम्नांकित में कौन सा हो जाएगा? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस, इनका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. PDF लेना चाहते हैं तो इसी नंबर पर फ़ोन पे आपको करना होगा, या व्हाट्सएप के माध्यम से अगर बात करके लेना चाहते हैं तो इसी नंबर पर आप बात कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट भी इस नंबर को ले सकते हैं, सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि हाथी के लिए सुरक्षित सॉरी हाथी के लिए संरक्षित क्षेत्र निम्नांकित में कहाँ है? पलामू पशु विहार, पेरियार पशु विहार, सिमलीपाल पशु विहार और डी है इनमें से सभी। तो हाथी के लिए संरक्षित क्षेत्र निम्नलिखित में कौन सा हो जाएगा? तो इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर जो बी बता रहे हैं पेरियार पशु विहार का राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. चलिए हम लोग सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से नए जुड़े होंगे तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए कर लीजिएगा दोस्तों। इस पर अब वही सेशन आएंगे जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो और बोर्ड एग्जाम से एग्जाम में आपको एक भी प्रश्न तो ना छूटे, यही हमारा हंड्रेड परसेंट प्रयास रहेगा दोस्तों आप सभी के लिए। और यहाँ पे अम्लीय वर्षा करने वाले प्रदूषक निम्नांकित में कौन है? तो अम्लीय वर्षा करने वाले प्रदूषक निम्नांकित में कौन है यहाँ पे बताना है। तो सैंतीस का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं एसओ टू यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड, इनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और जल्दी से टाइप कर दीजिए कि जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है। जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से टाइप कर दीजिए कि जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है। जनसंख्या दिवस।
ग्रीन हाउस यानी कि हरित घर गैस गैसें क्या सोखती है? और रक्त विकिरण, पराबैंगनी विकिरण, गामा किरणें और सी है दोनों। तो ग्रीन हाउस हरित गैसें क्या सोखती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा और रक्त विकिरण इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न है कि जल में भारी धातु प्रदूषक निम्नांकित में कौन है? निकेल, आर्सेनिक, फास्फोरस और डी है, सी है, ए और बी दोनों। तो जल में भारी धातु प्रदूषक निम्नांकित में कौन होता है? तो यह थर्टी नाइन नंबर प्रश्न का आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं, निकेल और आर्सेनिक, इनका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और सब्जियों को निम्न सब्जियों को निम्नांकित में कौन नुकसान पहुंचाता है? पी एन ए यानी पॉलीक्रोनाइट्राइड फ्लोराइड या दोनों और डी है कार्बन डाइऑक्साइड। तो सब्जियों को निम्नांकित में कौन नुकसान पहुंचाता है? तो इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? तो पी ए एन यानी पॉलीक्रोनाइट्राइल नुकसान पहुंचाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. चलिए हम लोग आज के इकतालीस नंबर प्रश्न को देख लेते हैं और यहाँ पे, पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है। दोस्तों अगर चैनल से नए जुड़े होंगे तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक ज़रूर ही बताने का प्रयास कीजिएगा इस चैनल के बारे में, क्योंकि अब इस चैनल के बारे में से बारे में वही प्रोवाइड किया जाएगा जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण हो दोस्तों। यानी कि बोर्ड एग्जाम में इस सेशन को अगर अच्छे से तैयारी कर लेते हैं, जितने भी अगर सेशन आते हैं उन सभी सेशन को अब अगर आप सही से तैयारी कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में कहते हैं एक भी प्रश्नोत्तर आपसे अब छूटने वाले नहीं है दोस्तों। रिलैक्सिन स्राव कहाँ होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं, फोर्टी वन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो बी कॉर्पस ल्यूटियम इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आज का फोर्टी टू नंबर प्रश्न को देख लेते हैं और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि एवोल्यूशन टेक्स प्लेस इन यानी कि अंडोत्सर्ग किस में क्रियान्वित होता है? अपरा में, चौदहवें दिन, अंडाशय में या डी है बी और सी दोनों। तो अंडोत्सर्ग किस में क्रियान्वित होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, बी और सी दोनों, यानी कि अंडाशय और चौदहवें दिन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सॉरी जो डी ऑप्शन है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे बता दीजिए कि लाइसिन से प्रचुर शक्ति रतन तथा प्रोटीना इनमें से किसकी किस्में होती है? चावल, गेहूं, कपास और मक्का। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि लाइसिन से प्रचुर शक्ति रतन तथा प्रोटीना इनमें से किसके किस्में होती है? तो फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं मक्का, इनका राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. आप हमेशा प्रैक्टिस करते रहिएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि बैल का वीर्य किस किसमें संचित होता है? तरल नाइट्रोजन, तरल कार्बन डाइऑक्साइड, इनमें से कोई नहीं और सी है बर्फ। तो बैल का वीर्य किसमें संचित होता है?
तो 44 नंबर प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं कि तरल नाइट्रोजन, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. PDF लेना चाहते हैं तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा बिल्कुल ही आसानी से, ठीक। और यहाँ पे बताना है कि रेशम के धागे में कौन सा प्रोटीन होता है, तो रेशम के धागे में यहाँ पे बताना है कि कौन सा प्रोटीन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिब्रोइन। फिब्रोइन नामक प्रोटीन पाया जाता है रेशम के धा-, धागे में दोस्तों, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी है फिब्रोइन, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि लेडी के कोशिकाएं क्या स्रावित होती है। लेडी के cells secrete testosterone, progesterone, oestrogen और कार्टिकोस्टेरॉन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लेडी कोशिकाएं क्या स्रावित करती है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. जब हम आप सभी के लिए 2 बजे तक हम रात में जाग सकते हैं, मेहनत करते हैं, तो आप सभी को भी हमसे भी अधिक मेहनत करना ही पड़ेगा दोस्तों। जब आप बड़ा सपना देखे हैं तो आपको बड़ा बड़े तरीके से भी पढ़ना ही होगा, यानी कि अधिक से अधिक आप पढ़िएगा दोस्तों, यानी कि अभी के समय में हार्ड करना वर्क शुरू कर दीजिए दोस्तों। जब तक आप अपने आप से संकल्प नहीं करेंगे कि हम हमें 99% लाना है या 90% लाना है, तो आप ज़रूर ही लाएंगे दोस्तों। आप अपने आप से संकल्प करके तो देखिए कि हम तो लाएंगे तो लाएंगे ही इस बार, तो संकल्प करके देखिए एक बार ज़रूर, तो आपका ज़रूर ही आएगा दोस्तों। अगर आप सोचते हैं कि चलो ना तीन सौ साठ नंबर, सॉरी तीन सौ नंबर आ जाए, यानी कि फर्स्ट हमको किसी तरह से चाहिए, तो फर्स्ट तो आएगा ही दोस्तों, क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत ही सिलेबस जो है बहुत ही क्या बहुत ही हल्का कर चुका है, लेकिन फर्स्ट से ज़रूरत नहीं है दोस्तों। लगभग साढ़े चार सौ प्लस आप लाते हैं तो ही आज के डेट में आपको बहुत ही ऊंचा की तरफ देखा जाएगा दोस्तों। तो आप 420 प्लस लाने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों, ठीक। किसी तरह से आप चा-, टारगेट रखिए 450 से ऊपर, तो आप इतना जरूर जरूर ही ला देंगे दोस्तों, ठीक। तो आप हमेशा बड़ा सोचिए दोस्तों, ठीक। तो यहाँ पे प्रश्न है कि मुखी गर्भ निरोधक निम्नांकित में से किस संयोजन का बना होता है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए, तो ये डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. D is the right answer for this question. और आप एक बात हमेशा याद रखिए कि जो चीज़ आपको डिस्टर्ब करता है तो उसे एक बार आप डिस्टर्ब करके देखिए, वो आपका साथ छोड़ देगा दोस्तों, और आप अपने पढ़ाई में भी मन लगा देंगे दोस्तों, ठीक। जिसे आप मान लीजिए आपको कहीं ज़्यादा टाइम में लॉस होता है तो उसको 1 से 2 दिन तक आप उसे छोड़ दीजिए दोस्तों, ठीक। आप एक बार पढ़ाई से भी तो पा-, प्यार कर लीजिए। पढ़ाई से अगर प्यार जब हो जाएगा दोस्तों तो आपको बड़ा आदमी बनाकर ही छोड़ेगा दोस्तों, ये ऐसा होता है। एक बार पढ़ाई से करके तो देखिए दोस्तों। डीएनए प्रतिकरण के दौरान लीडिंग स्ट्रैंड का निर्माण कैसे होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? 48 नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, बी और सी दोनों, यानी कि असंतत और छोटे खंडों में। और यहाँ पे प्रश्न की फ्रेम विस्थापन उत्परिवर्तन कब होता है? तो फ्रेम विस्थापन उत्परिवर्तन कब होता है, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो 49 प्रश्न का आंसर हो जाएगा जब बेस का विलोपन या निवेशन किया जा होता है, यानी कि ऑप्शन जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि बोबल परिकल्पना किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? तो बोबल परिकल्पना किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? तो इस प्रश्न का राइट इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं क्रिक, इनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। अगर आपको पीडीएफ ज़रूरत है आप सभी को, मान लीजिए आपका तैयारी अगर सब्जेक्टिव नहीं हुआ है, इस पीडीएफ को सिर्फ अगर पढ़ लेते हैं तो बिल्कुल ही आप निश्चिंत हो जाइए कि इसी पीडीएफ से ही 100% क्वेश्चंस आने वाले हैं दोस्तों। एक बार एक बार लेने का प्रयास कीजिएगा और बिलीव एक बार कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि एक बार कोई चीज़ से भी तो आप परिचित होइए। इस पीडीएफ को अगर आप ले लेते हैं तो यकीन मानिए पीडीएफ से ही क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो लेने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही कम आप बोले थे कि 99 रुपीज़ में ही लाइए, तो हम बहुत ही कम रुपीज़ से आप सभी के लिए लाए हैं दोस्तों। और आरबीसी के पतन का कारण क्या होता है? आर्सेनिक यौगिक, हाइड्रोकार्बन, अमोनिया और सल्फर यौगिक। तो आरबीसी का रेड ब्लड सेल के पतन का जो कारण होता है, तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं आर्सेनिक यौगिक, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और दोस्तों थ्री सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो नाइन्टी नाइन रुपीज़, अगर दो सब्जेक्ट लेना चाहते हैं तो एटी रुपीज़ ओनली इसका फीस रखा गया है दोस्तों, ये कोई ज़्यादा दाम नहीं है दोस्तों, ठीक। जल प्रस्फुटन किससे बनता है? तो जल प्रस्फुटन किससे बनता है यहाँ बताना है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्लैंकटोनिक शैवाल से, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। एक बार और नंबर हम बताना चाहते हैं कि सतहत्तर इकसठ जीरो बीस से सत्तर सात है, बीस सत्तर सात, सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर सात, यही हमारा फ़ोन पे नंबर भी है, व्हाट्सएप नंबर भी है और कॉन्टैक्ट नंबर भी है। पीडीएफ लेने से पहले अगर बात करना चाहते हैं तो बात करके आप पीडीएफ ले सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से दोस्तों, ठीक। तो यहाँ पे है मिट्टी का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर तिरपन का डी बता रहे हैं कि अपक्षय और मृदा जनन, इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि बी और सी दोनों। चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि जलोद्भिद की एक विशेषता क्या होती है, तो जलोद्भिद की एक विशेषता यहाँ बताना है कि क्या हो जाएगा, तो फोर्टी फिफ्टी फोर नंबर प्रश्न का हो जाएगा एरेनकाइमा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा और फफूंद हाइफी अंतरकोशिकीय किस किसमें रहते हैं? तो फफूंद हाइफी अंतरकोशिकीय किसमें रहते हैं यहाँ पे बताना है। तो इस प्रश्न का आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं एक्टोमाइकोराइजा, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और जल्दी से टाइप कर दीजिए कि ओजोन का सूत्र क्या होता है। ओजोन का सूत्र जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए कर दीजिए कि ओजोन का सूत्र क्या होता है। और प्लियोट्रॉपी जीन कैसा लक्षण प्रारूप दर्शाता है? तो प्लियोट्रॉपिक जीन कैसा प्रारूप लक्षण दर्शाता है यह बताना है। तो इस प्रश्न का आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं विभिन्न लक्षण प्रारूप, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे सेशन में तो वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब जितने भी सेशन आएंगे वह बोर्ड से रिलेटेड ही होंगे। और इन सेशनों को अगर सही से तैयारी कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में कहते हैं आपसे एक भी प्रश्नोत्तर छूटने वाले नहीं है। और दो जीनों के लिए विषम युग्मजी जीव कैसा होगा? तो इस प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए कि दो जीनों के लिए विषम युग्मजी जीव कैसा होगा? तो इस संतावन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इसमें आर आर वाई वाई होता है, यानी कि बड़का आर छोटका why are बड़का वाई और छोटका वाई, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। और यहाँ बताना कि भारत का राष्ट्रीय जलीय पशु कौन सा होता है? नदी डॉल्फिन, गैंगेटिक शार्क, दरियाई घोड़ा और ब्लू हवेल। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सौ परसेंट क्या दो सौ परसेंट विद्यार्थी का आंसर आ गया होगा कि ये भारत का राष्ट्रीय जलीय पक्षु सॉरी पशु कौन सा हो जाएगा? तो रिवर डॉल्फिन इसका राइट आंसर होगा गंगे डॉल्फिन, यानी कि ऑप्शन जो ए है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा। और डॉल्फिन की बात करें, यानी कि खास बात डॉल्फिन की होती है, यह भारत में ही यानी कि गंगा नदी में ही डॉल्फिन पाई जाती है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। ये किसी भी दोस्त में यह डॉल्फिन नहीं पाई जाती है, सिर्फ भारत में ही पाई जाती है। और यहाँ बताना है कि इन सीटू संरक्षण के अंतर्गत कौन सा शामिल नहीं है? तो इन सीटू संरक्षण के, के अंतर्गत यहाँ पे बताना है कौन सा शामिल नहीं हो, हो जाएगा दोस्तों। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो ये वानस्पतिक प्राणी उद्यान इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. दोस्तों अगर लाइक नहीं किए होंगे तो जरूर लाइक कर लीजिएगा और चैनल से अगर नए जुड़े होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक। और आणविक कैंची जो डीएनए को विशिष्ट स्तर पर काटती है वह क्या हो जाएगा? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे बताना है कि एस सी आई डी यानी कि कौन एस सी आई डी के लिए जीन थेरेपी में संवाहक के रूप में प्रयुक्त होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बताए रिट्रोवायरस, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए हम लोग जल्दी जल्दी में कर लेते हैं सभी क्वेश्चंस को कि कौन सा मनुष्यों में अवशेषी अंग हो जाएगा। तो यहाँ पे बताना है कौन सा हो जाएगा, ठीक। तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डी जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। और अब सबसे खतरनाक जो अवशेषी अंग है वो ज़्यादातर पूछा जाता है कि अपेंडिक्स को अवशेषी अंग के रूप में भी जाना जाता है, ठीक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे बीटी कपास निम्नांकित में से किसका प्रतिरोध करते हैं? तो बीटी कपास यहाँ पूछा गया है कि निम्नांकित में से किसका प्रतिरोध करते हैं, कीटों से बीमारी, जीवाणु से रोगजनक, सूत्र कृमि परजीवी और फफूंद रोगजनक हो। तो इसका राइट आंसर जो भी दोस्त तिरसठ का ए बता रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और यहाँ पे है कि पीसीआर में प्रयुक्त टैग पॉलीमरेज का स्रोत कौन है? तो पीसीआर में प्रयुक्त टैग पॉलीमरेज स्रोत का स्रोत क्या होता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए थर्मोफिलिक जीवाणु, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. चलिए हम लोग पैंसठ नंबर प्रश्न को देख लेते हैं। और, और भी और पांच क्वेश्चन से है कि आनुवंशिक अभियांत्रिकी द्वारा इंसुलिन के उत्पादन में निम्नांकित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो आप बता दीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि आनुवंशिक अभियांत्रिकी द्वारा इंसुलिन के उत्पादन में निम्न, निम्नांकित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा वह option number B E coli का होता है। B is the right answer for this question. चलिए आज का सिक्सटी सिक्स नंबर प्रश्न को देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और एक प्रश्न उत्तर बता दीजिए कि एक संकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है? एक संकर के लिए बताना है, एक संकर के लिए क्या हो जाएगा फिनोटिपिक अनुपात। योग्यता की उत्तरजीविता का विचार किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया था? तो यहाँ पे है योग्यता की उत्तरजीविता का विचार किसके द्वारा प्रयुक्त किया गया था? Charles Darwin, Hugo de Vries, Herbert Spencer और लैमार्क। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं चार्ल्स डार्विन, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. चलिए हम लोग सिक्सटी सेवन प्रश्न को देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग हरित खाद या जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? क्या चावल, मक्का, जई और ढैंचा। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि किसका उपयोग हरित खाद या जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है? तो सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ढैंचा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाणुविक कीटनाशक है? तो जीवाणुविक कीटनाशक के रूप में यहाँ पे बताना है कि कौन सा हो जाएगा। तो सिक्सटी एट नंबर प्रश्न का हो जाएगा बेसिलस से यूरिन जियंसिस, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे सिक्सटी नाइन प्रश्न को कि निम्नलिखित में से कौन होमोसेपियंस का प्रत्यक्ष पूर्वज है? रामापिथिकस, होमो इरेक्टस, ऑस्ट्रेलियोपिथिकस और होमो निएंडरथेलियंसिस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा होमोसेपियंस का प्रत्यक्ष जो पूर्वज हो जाएंगे वह हो जाएगा होमो इरेक्टस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं जो कि आज का लास्ट नंबर प्रश्न है कि वाहित जल, जल के प्राथमिक उपचार में निम्नांकित में से कौन सा कदम शामिल है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि वायु जीवाणु की गतिविधि, निस्यंदन अवसादन और अवायवीय जीवाणु गतिविधि और मल पाचन। इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि वाहित जल मल, मल सॉरी वाहित जल मल जल के प्राथमिक उपचार में निम्नलिखित में से कौन सा कदम शामिल है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो बी है वह इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस प्रकार से हम लोग 70 ऑब्जेक्टिव को अच्छे से कवर कर चुके हैं। जल्दी से बता दीजिए कि आप कितने प्रश्नोत्तर पहले से आप जानते थे, ठीक। तो मान लीजिए हम लोग तो ऑब्जेक्टिव क्लियर कर ही चुके हैं। मान लीजिए आपका सब्जेक्टिव अभी आप तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, तो अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो पीडीएफ आपको मान लीजिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का अगर पीडीएफ लेना चाहते हैं, तीनों का पीडीएफ लेना चाहते हैं एक साथ, तो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ से प्रोवाइड कीजिएगा दोस्तों फ़ोन पे के माध्यम से। इसी नंबर पर आप कर सकते हैं सतहत्तर इकसठ जीरो बीस सत्तर साठ, यही हमारा सब कुछ नंबर है, यानी कि फ़ोन पे कॉन्टेक्ट नंबर और व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से आप ए, कर सकते हैं। तो अगर फिजिक्स और केमिस्ट्री लेना चाहते हैं तो मा, मात्र अस्सी रुपया इसका दाम है, लॉन्ग क्वेश्चंस और शॉर्ट क्वेश्चंस, ठीक। और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी अगर तीनों लेना चाहते हैं तो नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको दे दीजिएगा तीनों का दोस्तों, सब्जेक्टिव और लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन दोस्तों। तो इसी नंबर पर अगर बात करके लेना चाहते हैं तो बात करके भी ले सकते हैं पीडीएफ। तो इस प्रकार से अगर ले लेते हैं तो सब्जेक्टिव में आपका पूर्णतः तैयारी हो जाएगा दोस्तों। पीडीएफ से ही आप तैयारी कर लेंगे तो हंड्रेड परसेंट लड़ने वाले हैं सभी क्वेश्चन यहीं से। तो इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल से नए जुड़े होंगे तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।